सभी महानुभावों को मेरा सादर जय जिनेन्द्र। और आज हम 133वें नंबर के श्लोक को पहले पढ़ने जा रहे हैं। और इस श्लोक में निश्रेयस अर्थात मोक्ष मोक्ष में किस प्रकार की व्यवस्था है या किस प्रकार का वहाँ पर माहौल है या मोक्ष है कैसा, इस बारे में बताया गया है कि मोक्ष आखिर उस जगह पर क्या विशेषता है। तो मोक्ष की विशेषता बताते हुए यहाँ पर कहा गया है कि पहले श्लोक को अपन उच्चारण कर लेते हैं एक एक शब्द से। काले कल्पशतेपि च, काले कल्पशतेपि च गते शिवानां न, गते शिवानां न विक्रिया लक्ष्या, न विक्रिया लक्ष्या। उत्पातोपि यदि स्यात्, उत्पातोपि यदि स्यात् त्रिलोक संभ्रांति करणपटुः, त्रिलोक संभ्रांति करणपटुः। पूरा पढ़ लेते हैं इसको। काले कल्पशते पिच गते शिवानां न विक्रिया लक्ष्या उत्पातोपि यदि स्यात् त्रिलोक संभ्रांति करणपटुः। ठीक है, क्या कह रहे हैं? काले कल्प सते पिच, कल्प शते अपि काले, कल्प शते, शत मतलब सौ, सौ का मतलब यहाँ सैकड़ों, सैकड़ों कल्प काल के भी, कल्पकाल किसे कहते हैं? बीस करोड़ा कोड़ी सागर का एक कल्पकाल होता है, जिसमें एक अवसर, एक अवसर्पणी होता है, एक उत्सर्पणी होता है। ठीक है, तो उत्सर्पणी दस कोड़ा कोड़ी प्लस दस कोड़ा कोड़ी सागर है, दस कोड़ा कोड़ी सागर, यह ध्यान रखना, दस कोड़ा कोड़ी सागर का उत्सर्पणी काल, दस कोड़ा कोड़ी सागर का अवसर्पणी, दोनों मिला करके हो जाते हैं बीस कोड़ा कोड़ी सागर, और ये होता है एक कल्पकाल। तो ऐसे सैकड़ों कल्पकाल के भी गते अर्थात बीत जाने पर, व्यतीत हो जाने पर भी शिवानाम न विक्रिया लक्ष्या, शिवानाम अर्थात जो मोक्ष जाने वाले जीव हैं या सिद्ध परमेष्ठी हैं, उनके विक्रिया ना लक्ष्या, विक्रिया अर्थात यहाँ पर विकृत क्रिया, विक्रिया रिद्धि से बात नहीं है यहाँ पर, विक्रिया रिद्धि तो पहले ही समाप्त हो चुकी होती है। विक्रिया का मतलब यहाँ विकृत क्रिया, अर्थात उनकी क्रिया में, उनके स्वरूप में विकृति उत्पन्न ना लक्ष्य नहीं देखी जाती है। उत्पातोपि यदि स्यात्, और यदि उत्पातः अपि स्यात्, उत्पात भी यदि हो जाए, स्यात् मतलब हो, यदि उत्पात भी यदि हो जाए, और कैसा उत्पात? त्रिलोक संभ्रांतिकरण पटु, त्रिलोक अर्थात तीनों लोकों में संभ्रांति का मतलब यहाँ पर हलचल या कोलाहल या फिर खलबली जिसे हम कहते हैं, उसको करण पटु अर्थात करने में जो समर्थ है, तीनों लोकों में खलबली मचाने में, हलचल करने में, कोलाहल करने में भी जो समर्थ है, ऐसा यदि उत्पात भी हो जाए, ऐसा कोई वहाँ पर कोई आज इस पूरे तीनों लोक में यदि कुछ हो जाए, देखो मोक्ष का स्थान कहाँ है? तीनों लोकों का जो अग्रभाग है, जो तनुवात वलय होता है, सबसे बाहर का जो हिस्सा, उसी का जो सबसे ऊपर का 525 धनुष वाला क्षेत्र होता है, वो सिद्ध क्षेत्र कहलाता है। ठीक है, जैसे कि ये तीन लोक बना हुआ है यहाँ पर, ठीक है, ये हमने तीन लोक बना दिया। तो इस इस तीनों लोक में, अभी छोटा सा है लेकिन इस तीनों लोक में तीन तीन बात वलय होते हैं, एक दो और ये तीन, तीन बात वलय हो गए। अब इसको नहीं देखिए, मतलब ये लाइन दिख रही है ये बात वलय नहीं है, इन लाइनों के बीच में जो स्पेस है इसको समझिए, ये इतना, ये बात वाला है, इतनी मोटी मोटी। तो इधर पे इस हिस्से में 525 धनुष का एरिया जो होता है ऊपर से, ऊपर वाली बात वलय जो तनु बात वलय होती है, उसमें ऊपर से 525 धनुष का जो क्षेत्र है वो क्या है? वो है सिद्ध क्षेत्र। तो इस क्षेत्र की यहाँ पर बात करी गई है कि इस जगह पर यदि तीनों लोकों में भी यदि किसी प्रकार से हलचल हो जाए, वैसे तो हो नहीं सकती, लेकिन यदि कोई कर दे, ऐसी भी खलबली मच जाए, तो भी उस मोक्ष को गए हुए जो जीव हैं उनमें सैकड़ों कल्पकाल बीत जाने पर भी कोई विकृति नहीं आती है, कोई परिवर्तन नहीं होता है, जैसा उनका स्वरूप है वो वैसा ही बना रहता है। ये यहाँ पर कहने का तात्पर्य है। चलिए इसको थोड़ा सा और देख लेते हैं।
ये यहीं पे ही लिखा है कि बीस कोड़ाकोड़ी सागर का एक कल्पकाल होता है। ऐसे सैकड़ों कल्पकाल बीत जाने पर सिद्धों में कोई विकार लक्ष्य में नहीं आता। इसी प्रकार तीनों लोकों में क्षोभ उत्पन्न करने में समर्थ उत्पात भी यदि हो तो भी सिद्धों में कोई विकार अनुभव में नहीं आता। इस प्रकार वे निरतिशय और निरवधि ही रहते हैं। ठीक है, विशेष अर्थ में क्या लिखा, यद्यपि सिद्ध भगवान में उत्पाद व द्रव्य होते हैं और उनके कारण वे सर्वथा कूटस्थ नहीं होते। सिद्ध भगवान में भी क्या होता है, उत्पाद व द्रव्य होता है। उत्पाद व द्रव्य युक्तम सत और सद्रव्य लक्षणम, द्रव्य का लक्षण ही है उत्पाद व्यय और द्रव्य से युक्त होना। तो सिद्ध भगवान भी जीव द्रव्य हैं, शुद्ध जीव द्रव्य है, तो उनमें भी उत्पाद व्यय द्रव्य तो है ही, बना ही है। इस कारण से वो सर्वथा कूटस्थ नहीं है। कूटस्थ का मतलब कोई मिट्टी के टुकड़ा या पत्थर के टुकड़े की तरह बिल्कुल निश्चल, ऐसे कूट नहीं है वो, कि उनमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। परिवर्तन हो रहा है लेकिन वो अंदर ही अंदर हो रहा है। तो उनमें भी अर्थ पर्याय रूप परिणमन प्रत्येक समय होता रहता है, परंतु यहाँ उस सूक्ष्म परिणमन की विवक्षा नहीं है। यहाँ स्थूल परिणमन की अपेक्षा चर्चा करते हुए कहा गया है कि उनमें कोई ऐसा परिणमन नहीं होता, स्थूल परिणमन नहीं होता, सूक्ष्म होता है। तो परिणमन नहीं होता जिससे कि उनके केवल ज्ञान आदि गुणों में न्यूनाधिकता आवे अथवा उनकी वह सिद्ध पर्याय नष्ट होकर फिर से नर नारकादि पर्याय होने लगे। मतलब कि ऐसा नहीं है कि वो सिद्ध पर्याय से छूट करके फिर से मनुष्य त्रियंच पर्याय बनने लगे, लेकिन अंदर ही अंदर जो ज्ञान दर्शन गुण की पर्याय हैं वो तो बदलती रहती हैं। तो इसलिए वो सर्वथा कूटस्थ भी नहीं है, बिल्कुल जड़ नहीं बन सकते, वो अचेतन नहीं हो सकते, क्योंकि अचेतन में तो ऐसा संभव है। चलिए अब यहाँ पर ये बताया है कि वो अविकृत रूप जो सिद्ध भगवान है, वो आत्मा है, वो जिस प्रकार से स्थित है तो वो क्या करती है आत्मा, क्या है वो, मतलब कि उसकी क्या विशेषता है, उस सिद्ध भगवान की, उन आत्मा की क्या विशेषता है। तो यहाँ पर कह रहे हैं, इस श्लोक है एक सौ चौंतीस नंबर का, इसको उच्चारण कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं कि निःश्रेयस निःश्रेयस मधिपन्नास, निःश्रेयस मधिपन्नास त्रैलोक्य शिखा मणिश्रियम दधते।
त्रैलोक्य शिखा मणिश्रियम दधते निष्किट्टिकालिकाच्छवि निष्किट्टिकालिकाच्छवि चामीकर भासुरात्मनः भासुरात्मानः। पूरा पढ़ लेते हैं एक बार, क्या कहते हैं कि निःश्रेयसमधिपन्नास्त्रैलोक्यशिखामणिश्रियं दधते निष्किट्टिकालिकाच्छवि निष्किट्टिकालिकाच्छवि चामीकर भासुरात्मानः। ठीक है, क्या कहते हैं कि निःश्रेयसम अधिपन्नाः, निःश्रेयसम अर्थात मोक्ष को, अधिपन्नाः अर्थात प्राप्त हुए जो सिद्ध परमेष्टि भगवान हैं, वो त्रैलोक्य शिखामणि श्रियम ददते, तीनों लोकों की जो शिखामणि है उसकी श्रियम अर्थात शोभा को ददते मतलब धारण करते हैं। ऐसे लगता है जैसे कि वो तीनों लोगों के, चूंकि वो तीनों लोकों के अग्रभाग पर विराजमान है, ये तीन लोक का नक्शा, और यहाँ पर वो यहाँ पर विराजमान है और ऊपर मतलब अंतिम बात वलय में, तो ऐसा लगता है जैसे कि वो तीनों लोकों की शिखामणि के समान है, अर्थात चोटी पर जो मणि रहती है वो जैसे सुशोभित होती है, वैसे ही ये भी तीनों लोकों की शिखामणि की तरह शोभा को प्राप्त होते हैं, उस शोभा को धारण करते हैं। और कैसे होते हैं वो सिद्ध भगवान? तो निष्किट्टी कालिका छवि, निष्किट्ट कालिका, कीट किट्ट कालिमा अर्थात मैल आदि से उसकी रहित होते हुए, निस निस लग गया ना, अर्थात रहित होते हुए, तो निष्किट्ट और निष्कालिका, तो किसी प्रकार की कालिमा नहीं, किसी प्रकार की कीचड़ नहीं, तो उन कीचड़ और कालिमा से रहित होते हुए, और छवि मतलब ऐसी छवि होती है उनकी, और चामी कर भासुरात्मानः, चामी कर, चामी कर मतलब सोने के समान, भासुरात्मानः अर्थात चमकदार, सोने की तरह चमकने वाले, बिल्कुल प्रकाशमान होने वाले, स्वर्ण के समान। तो ऐसा सोना जिसमें कोई किट्ट कालिमा नहीं लगी है, बिल्कुल एकदम तपाया हुआ, शुद्ध किया हुआ सोने का आभूषण यह है, और उस आभूषण की जो शोभा होती है उस शोभा के समान वह तीनों लोकों के अग्रभाग पर शिखामणि की तरह शोभा को प्राप्त होते हैं। कौन? मोक्ष को गए हुए सिद्ध परमेष्टि भगवान। तो यहाँ पर मुख्य रूप से ये बताया है कि वो किस प्रकार से शोभा को प्राप्त होते हैं, तो वे तीनों लोकों में शिखामणि की तरह शोभा को प्राप्त होते हैं। ठीक है, और उनकी चमक कैसी है, तो उनकी चमक किट कालिमा से रहित सोने की चमक की तरह उनकी चमक है या उनका, उनकी शोभा है। चलिए और अच्छे से समझ लेते हैं कि जिस प्रकार जिस प्रकार किट, कीट और कालिमा से रहित कांति वाला स्वर्ण अतिशय दैदीप्यमान होता है, उसी प्रकार द्रव्य कर्म और भाव कर्म से रहित, द्रव्य कर्म भी खत्म, भाव कर्म भी खत्म, उनसे रहित होने के कारण जिनका स्वरूप अतिशय प्रकाशमान रहता है, ऐसे सिद्ध भगवान लोक के अग्रभाग में चूड़ामणि की शोभा को धारण करते हैं। अब यहाँ पर और विशेषार्थ दिया है कि चौदहवें गुण स्थान के उपांत्य समय में, सेकंड लास्ट समय में, बहत्तर और अंतिम समय में तेरह प्रकृतियों का क्षय करके यह जीव एक समय में लोक के अग्रभाग में पहुँच जाता है। तीन लोक के ऊपर जो अंतिम वात वलय है उसके ऊपर की ओर का 525 धनुष की अवगाहना का क्षेत्र सिद्ध क्षेत्र कहलाता है। बताई दिया हमने। इसी सिद्ध क्षेत्र में सिद्धों का निवास होता है। इस स्थान में वे कभी भी विचलित नहीं होते हैं और ना उनके केवल ज्ञान आदि गुणों में भी कभी न्यूनाधिकता आती है। वहाँ तो वे अतिशय दैदीप्यमान चूड़ामणि के समान जान पड़ते हैं। तो इस प्रकार से सिद्धों का यहाँ पर वर्णन किया गया, उनके बारे में, उनकी विशेषताओं के बारे में यहाँ पर वर्णन किया गया है। तो चलिए आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। जय जिनेंद्र।